नमस्कार दोस्तों इस चैनल रे फिट से आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज आपके लिए बहुत ही रोचत जानकारी में लेके आएं दोस्तों क्या आप सभी लोग जानते हैं अंजीर के फाइदे और नुकसान के बारे में दोस्तों बिल्कुल सही सुना अपने अंजीर के फाइदे और खाने के तरीका भी होता है वही आज बात करने वाले हैं दोस्तों अंजीर पोशक तत्व से भरुपूर एक गुणकारी फाल है यह स्वाद में मीठा होता है इसलिए विशेशकर मीठे में डालकर खाय जाता है इसका आकार और रंग में फल भिन्ने प्रकार का हो सकता है अंजीर काला सफेद और लाल रंग का हो सकता है यह फल पूरे सा उपलब्द नहीं होता है इसलिए जातर सुखे हुए अंजीर का ही उपयोग में लाया जाता है अंजीर में काफी स्वास्त वद्धक खनीज और विटामिन्स होते हैं और कहीं तरह के इंटियों इसके लावा पाचन समधी समझ्या को छुटकारा पाने में ये फल काफी मदद करता है। दोस्तो जानते हैं अंजीर की फाइदे अंजीर में फाइबर से भरपूर होता है। इसमें पोस्टिक फल में इमीनियो असीड होते हैं जो हमारी सकीन में नमी बनाया रखते हैं और तोचा शमकदर बनता है। इसके अलावा जिनकी सकीन रुखी सुकी और होट सुक्य फटे हो रहते हैं उन्हें हमेशा अंजीर खाना चाहिए। अंजीरस में मिलने वाला फाइबर हमारी आतों के लिए काफी फाएदे मन्द होता है। आतों को सुचार गूर्प से काम करने में अंजीर हमले मदद करता है। अंजीर काम करने के लिए भी सेवन में खाय जाती है। अगर हम उचीत मातर में अंजीर खाए तो पतला होने में मदद करता है हाला कि इसमें केलोरी की मातरा काफी होती है इसलिए इसका ज़्यादा सेवन बजन बढ़ाने में ही किया जाता दोस्तो खासकर अगर दूद के साथ खाया तो वेट बढ़ाने में काम आती है दिरते संबंदेद रोगों को मर्यजों के लिए अंजीर बहुत लाब डाख है इसमें ओमेगा 3ौलल ऑमेगा 6 पायता है जो हमारे दिल के लिए काफी अच्छा होता है अंजीर खाने से ज़्यादर धिल के रोगों को लिए बहुत फाया बहुत बने रहता दोस्तो अंजिर में केलिशियम के मातरा भी होती है, अंजिर खाने से हमारे हड़ियों बढ़ती है और हड़ियों मजबूती आती है, यदि किसी को फेक्चर हुआ हो तो अंजिर खाने से कहिने को उसके हड़ियों पर फादा मिलेगा दोस्तों अब हमने तो यह जान लिया अंजिर खाने के फाइदे हैं अब हम जानते हैं अंजिर खाने के तरीके इस फल को कहीं तरीके से खाय जा सकता है अंजिर खाने से सही तरीका इस बात पर निर्भर करता है कि आपको किस फाइदे के लिए अंजिर खाना है जिन लोगो कब जरता है या वजन मड़ाना हो तो रात को दूद में भीगी हो अंजिर सुबह खाने से फाइदा मिलता है जिसे कि हम सब जानते हैं कि फल गरम होता है इसलिए अगर गर्मियों में इसका सिवन करना है तो दूद की जगा पानी में भीगो के अंजिर खाए इसके पाचन के रहे दूस्त करनी है तो हाज में से लेकर कहीं था कि परेशानी को छुटकरा मिल सकता है इसलिए इस फल को सूखे फल को इस्तमा करने के लिए हमें अंजिर गर्मी के समय में पानी में लेना है जो हमारे पाचन शक्ती को और हमारे कुई दूसरी परेशानी से बचाता है जोस्तों हम पता चुके हैं अंजीर खाने के फाइदे तरीका आप जानते हैं इसके नुकसान कोई भी आहार या फल ज़्यादा खाने से हमारे लिए अच्छा नहीं होता ऐसे ही इस फल के लिए भी कायाता है अगर हम अंजीर जाए खाते हैं तो इसके साइड इफेक्ट यानि नुकसान भी हमें जहलने पड़ सकते हैं अगर जरूसर अंजीर खाते हैं तो पेट दर्थ यह और गेस की समस्या हो सकती है अंजीर ब्लड सुकर की कमी करता है जो जिन लोगों को शुगर बढ़ने की समस्या है उनके लिए तो ठीक है पर जिनकी शुगर कम रहती है इसके लिए नुकसान दैग हो सकता है इनके सिवन से माय तोचा में 77 शील बढ़ आती जिससे सुरे से निकने वाली हानी कारा किर्णे इसके नुकसान पचा सकती है अंजीर खाने हमारे लिवर के लिए नुकसान दैख वकता है इसके बीज आतों में रुकार्ट पिदा कर सकते हैं अंजीर के तासिर गरम होती है जिससे अगर हम ज़्यादा खाएंगे तो गुदा या खून का भाव चालू हो सकता है अगर किसी की इस दाद दिक्कत है तो डॉक्टर ज़रू संपर्क करें दोस्तों दोस्तों अंजीर खाने के या किसी फल खाने के फाइदा है उतनी है नुकसान रहतें लेकिया किसी फाइए जायकर किसी ही जाया दोस्तों